जी हाँ दोस्तों, कभी भी किसी भी Financial Matter यानी कि पैसे से जुड़ी हुई किसी भी बात को आप हल्के में ना लें और इस तरह की सोच बिल्कुल भी ना रखें कि इस छोटी सी बात से क्या फ़र्क पड़ेगा। क्योंकि दोस्तों ऐसा कई बार होता है कि जो चीज़ें हमें छोटी लगती हैं, जिन चीज़ों से हमें लगता है कि कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बाद में उसी चीज़ से बहुत भारी फ़र्क पड़ता है और तब तक बहुत देर हो चुकी होती है और हम चीज़ों को पलट नहीं सकते और उस छोटी सी गलती का बाद में हमें एक बड़ा भुगतान करना पड़ता है और हमें बाद में बहुत पछताना पड़ता है। तो आप इस तरह की सोच बिल्कुल भी ना रखें कि फाइनेंशियल मैटर्स में इस छोटी सी बात से क्या फ़र्क पड़ेगा, हो सकता है कि बहुत भारी फ़र्क पड़े और इसलिए आपको किसी भी Financial Matter, पैसे से जुड़ी हुई किसी बात को हल्के में नहीं लेना है। और यही है आज की इस वीडियो का मैसेज जो मिस्टर Richard Templar अपने book The Rules of Money में रूल नंबर 51 के अंतर्गत बताते हैं और कहते हैं पे अटेंशन टू डिटेल्स, यानी कि आपको सभी फाइनेंशियल मैटर्स में छोटी-छोटी बातों पर, टर्म एंड कंडीशंस पर ध्यान देना चाहिए और कभी भी किसी बात को हल्के में नहीं लेना चाहिए। आपको ठीक ढंग से समझने के बाद ही किसी पेपर पे सिग्नेचर करनी चाहिए। किसी भी पेपर में सिग्नेचर करने में जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। आपको सहमति देने से पहले आपको पूरी बात पता होनी चाहिए कि जहाँ पे आप सहमति दे रहे हैं, जहाँ पे आप सिग्नेचर कर रहे हैं, उसका आपके ऊपर क्या प्रभाव पड़ सकता है और किस तरह के रिजल्ट आपको फ्यूचर में देखने को मिल सकते हैं। और अगर आप उस बात को अच्छी तरह से समझ पा रहे हैं तो ही आप वहाँ पे अपनी सहमति दें, वहाँ पे सिग्नेचर करें। एक बार जब आप अपनी सहमति दे देते हैं, जब आप सिग्नेचर कर देते हैं, तो इसका मतलब ये है कि आपने पूरी बात को समझ लिया है, एक्सेप्ट कर लिया है, भले ही आपको पूरी बात नहीं पता हो। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप सिग्नेचर करने से पहले पूरी बात को समझ लें, आपके ऊपर क्या प्रभाव पड़ सकता है, इन सारी बातों को समझते हुए ही अपनी सहमति दें, सिग्नेचर करें और कभी भी जल्दबाजी ना करें। कभी भी फाइनेंशियल मैटर्स में आपको जल्दबाजी नहीं करनी है, किसी भी छोटी बात को आपको हल्के में नहीं लेनी है। जैसे कि interest rate, inflation, charges and fees, penalties, hidden charges, taxes जैसे कि जीएसटी, प्रोसेसिंग फीस, या फिर फाइनेंशियल मैटर्स को पेपर पे ऑन रिकॉर्ड रखना, पेपर पे लिखना, या फिर फाइनेंशियल मैटर को पोस्टपोन करते रहना, इस तरह की चीज़ों के ऊपर आपको सीरियस रहना है। और कभी भी आपको किसी फाइनेंशियल मैटर्स को टाल मटोल ज़्यादा नहीं करनी चाहिए। वहाँ पे उसकी सीरियसनेस को समझना चाहिए कि अगर आप टालते हैं तो उस टाल मटोल की वजह से बाद में आपको बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो इसलिए किसी फाइनेंशियल मैटर को टाले नहीं, उसे कंप्लीट करने की कोशिश करें, उसे समझें, जो भी प्रॉब्लम हो उसे सॉल्व करें। इसके अलावा हर एक ज़रूरी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को आपको ऑन रिकॉर्ड रखना चाहिए, पेपर पे लिखना चाहिए। अगर आप किसी को उधार देते हैं, किसी से उधार लेते हैं, कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं, व्यवहार करते हैं, तो उसका ऑन रिकॉर्ड ऑन पेपर होना ही चाहिए। इसके अलावा अगर आप कोई भी काम करते हैं तो वहाँ पे कुछ फीस रहते हैं, चार्जेस रहते हैं, वो आपको समझना है। वहाँ पे टैक्सेस क्या है वो आपको समझना है। इसके अलावा अगर आप कोई लोन्स लेते हैं, कुछ चीज़ें करते हैं, तो वहाँ पे पेनाल्टीज़ क्या होती हैं अगर आप उस चीज़ों को टाइम से पे नहीं करते हैं, ई एम आईज़ को पे टाइम से पे नहीं करते हैं, तो ये सब चीज़ों का रिजल्ट क्या होने वाला है, आपको कितनी पेनाल्टीज, कितनी फीस, कितने चार्जेस दे, दे, लगने वाले हैं, ये सारी बातें आपको समझनी है। इसके अलावा मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे इंटरेस्ट रेट्स और return ऑन इन्वेस्टमेंट। जब आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वहाँ पे आपको इंटरेस्ट मिलता है या फिर वहाँ पे return मिलता है, लाभ मिलता है। तो वहाँ पे लाभ क्या मिलने वाला है वास्तव में, वो वास्तविक लाभ आपको समझना है। हो सकता है भले ही इन्वेस्टमेंट के टाइम पे आपको ज़्यादा लाभ दिख रहा हो, लेकिन हो सकता है कि आप वहाँ पे बहुत सारे खर्च भी आपको करने पड़े और उन खर्चों की वजह से बाद में हो सकता है कि आपका return ऑन इन्वेस्टमेंट बहुत कम रह जाए। ये बात आपको पहले से समझ लेनी है कि क्या फ़र्क पड़ सकता है, कौन सी छोटी-छोटी बातों का कितना बड़ा रिजल्ट हमें देखने को मिल सकता है। इसके अलावा अगर आप लोन्स लेते हैं तो वहाँ पे जो interest rate रहता है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आप देखेंगे कि वन परसेंट इंटरेस्ट से भी आपको लाखों का फ़र्क पड़ सकता है। एग्जाम्पल के लिए अगर आप एक Home loan लेते हैं बीस लाख रुपए का अगले बीस साल के लिए और वहाँ पे अगर आठ परसेंट interest rate है तो आपको बीस साल में लगभग बीस लाख के आसपास ही इंटरेस्ट देना होगा। और सिंपली अगर एक परसेंट से वहाँ पे interest rate बढ़ जाए, नौ परसेंट हो जाए, तो आप देखेंगे कि आपको तेईस लाख रुपया इंटरेस्ट चुकाना पड़ सकता है। एक परसेंट बढ़ने की वजह से आपको लगभग तीन से साढ़े तीन लाख रुपया एक्स्ट्रा ब्याज देना पड़ सकता है। तो one percent, half percent, point two percent, point two five percent, इस तरह से भी चीज़ें बहुत ज़्यादा फर्क पड़ती है लंबे समय में interest rate में खास तौर से। तो आपको इन सारी बातों का ज़रूर ध्यान रखना है कि जब कोई आप लंबे समय के लिए लोन लेते हैं तो वहाँ पे एक स्मॉल interest rate में भी बहुत ज़्यादा फ़र्क आपको देखने को मिल सकता है। और यही होता है return ऑन इन्वेस्टमेंट। जब आप कोई म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट करते हैं या फिर कोई लंबे समय के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वहाँ पे एक परसेंट ज़्यादा return भी बहुत ज़्यादा फ़र्क देख सकता है, बहुत ज़्यादा फ़र्क उससे पड़ सकता है। और ये बात मैंने इससे पहले भी दूसरे वीडियो में बताया हुआ है कि किस तरह से Long term में अगर आप निवेश करते हैं तो वन परसेंट से लाखों रुपए का फ़र्क पड़ सकता है। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगा, आप उस वीडियो को डिटेल में समझने के लिए ज़रूर देखें कि वन परसेंट return से भी कितना फ़र्क पड़ सकता है लंबे समय में। ठीक इसी तरह से अगर आप कोई लोन लेते हैं तो ज़्यादा EMI आप लेते हैं अगर, तो वहाँ पे भी आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। भले ही ज़्यादा EMI करने से आपका जो किस्त है हर महीने का वो अमाउंट कम हो जाए, लेकिन अगर आप हिसाब किताब लगाएं तो आप देखेंगे कि आपको इस ज़्यादा EMI की वजह से ज़्यादा इंटरेस्ट चुकाना पड़ रहा है। तो ये सारी बातें भी आपको समझनी है और यहाँ पे ये नहीं सोचना है कि इससे क्या फ़र्क पड़ेगा। अगर आप इस तरह का एटीट्यूड रखेंगे कि इससे क्या फ़र्क पड़ेगा तो सच में ये सब कुछ आपके ऊपर बहुत भारी पड़ सकता है। इसके अलावा अगर आप कोई लोन पे घर लेते हैं और दो तीन साल के अंदर उसे बेचने की कोशिश करते हैं तो इसमें भी आपको भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है, क्योंकि लोन्स के अंदर रिड्यूसिंग interest rate होते हैं। और अगर आप कोई Home loan लेते हैं या कोई भी दूसरा लोन लेते हैं तो वहाँ पे शुरुआत में, जो शुरुआत के टाइम होते हैं वहाँ पे आपका मैक्सिमम हिस्सा जो होता है EMI का वो इंटरेस्ट में जाता है, ब्याज में जाता है और प्रिंसिपल में बहुत कम अमाउंट जाता है।
इस तरह से अगर आप कोई Home loan पर लिया हुआ घर एक साल, दो साल, तीन साल या पाँच साल के अंदर बेचते हैं तो वहाँ पे भी आपको बहुत सोच समझ कर ध्यान से बेचना चाहिए कि वास्तव में आपको क्या लाभ हो रहा है, क्योंकि आप देखेंगे कि आपने मैक्सिमम हिस्सा जो इंटरेस्ट पे किया हुआ है अपने बैंक को, उस पैसे का आपको ज़्यादा लाभ नहीं मिलने वाला है। आपका जो लोन आपने जितना लिया था लगभग आपको उतना ही लोन अमाउंट चुकाना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको समझनी है और इसके बारे में भी मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, आप उस वीडियो को नीचे दिए लिंक से ज़रूर देखें और चेक करें। तो दोस्तों सिंपली रूल नंबर 51 हमें कहता है कि Financial Matter कोई भी हो, वहाँ पे हमें चीज़ों को हल्के में नहीं लेना चाहिए, हमें बहुत सोचना चाहिए, विचार करना चाहिए और अगर हमें जानकारी नहीं है तो हमें पूछताछ करनी चाहिए, पता करना चाहिए कि क्या सही है क्या गलत है और अपने फाइनेंशियल सिचुएशन के अकॉर्डिंग हमें सही फैसले लेने चाहिए। सही समय पर सही फैसले लेकर हम इस तरह की गलतियों से बच सकते हैं और ये एटीट्यूड तो बिल्कुल भी ना रखें कि इससे क्या फ़र्क पड़ेगा, वरना सच में बहुत भारी फ़र्क पड़ सकता है। तो दोस्तों अगर मैं अपनी बात को समराइज करूं तो रूल नंबर 51 हमें कहता है कि कभी भी फाइनेंशियल मैटर्स में जो टर्म एंड कंडीशंस होते हैं, जो छोटी-छोटी बातें होती हैं जिनसे हमें लगता है कि कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, उन बातों से भी बहुत फ़र्क पड़ता है और इसके लिए हमें सावधान रहना चाहिए और उसके प्रभाव को हमें अच्छी तरह से ज़रूर समझ लेना चाहिए। और किसी भी फाइनेंशियल पेपर्स पे सिग्नेचर करने से पहले, सहमति देने से पहले हमें सारी चीज़ों का पता होना बहुत ज़रूरी है। तो थोड़ा समय लें और चीज़ों को समझने की कोशिश करें, उसके बाद से ही सिग्नेचर करें, उसके बाद से ही आप एक्सेप्टेंस दें अपनी। इसके अलावा आप देखेंगे कि चाहे आप इंटरेस्ट कमा रहे हो या इंटरेस्ट चुका रहे हो, दोनों ही केस में अगर एक एक परसेंट interest rate कम या ज़्यादा है तो उससे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है लंबे समय में। इस बात का भी आपको ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। इसके अलावा अगर आपको किसी Financial Matter में कोई जानकारी नहीं है तो वो जानकारी सबसे पहले आप पता करें। आप वहाँ पर टाल मटोल बिल्कुल भी ना करें। Financial Matter में टाल मटोल करना आपको बहुत भारी पड़ सकता है। आपको सही समय पर सही एक्शन लेना होगा और आपको अगर चीज़ें नहीं पता है तो उसके बारे में जाननी होगी, सीखनी होगी और अगर आप जानते सीखते हैं और फिर एक्शन लेते हैं तो शायद ये आपके लिए काफ़ी बेटर रहेगा और आप अच्छे फाइनेंशियल डिसीजन ले पाएंगे। तो दोस्तों I hope कि आपको इस वीडियो से जो मैसेज है वो बिल्कुल स्पष्ट समझ में आया होगा कि आपको फाइनेंशियल मैटर्स में जल्दबाजी तो बिल्कुल भी नहीं करनी है और चीज़ों को हल्के में बिल्कुल भी नहीं लेना है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर प्रेस करिए ताकि आप हमारे आने वाले वीडियोस को मिस ना कर सकें। और अंत में इस वीडियो को पूरा देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।